SupremeCourt में कर्नाटक कांग्रेस और जेडीएस के बागी विधायकों की याचिका पर चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अगुवाई वाली बेंच ने सुनवाई की। कोर्ट में सुनवाई के दौरान दिलचस्प बहस हुई। बागी विधायकों की तरफ से पैरवी कर रहे वकील मुकुल रोहतगी ने कहा कि बागी विधायक इस्तीफा दे चुके हैं, लेकिन स्पीकर के आर रमेश कुमार जानबूझकर इस्तीफे स्वीकार नहीं कर रहे हैं। बागी विधायकों का ये भी कहना था कि स्पीकर उन्हें अयोग्य घोषित करने के इरादे से इस्तीफे पर फैसला नहीं ले रहे हैं। बागी विधायकों के वकील रोहतगी ने कोर्ट में ये भी कहा कि विधायकों के इस्तीफे को अयोग्यता से जोड़कर नहीं देखा जा सकता। वहीं Karnataka Speaker रमेश कुमार की तरफ से कोर्ट में पेश हुए वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि जब अयोग्य होने पर सुनवाई जारी है तो विधायक इस्तीफा कैसे दे सकते हैं।
To follow an adjudicatory procedure to decide the voluntariness.
साथ ही सिंघवी ने कोर्ट से कर्नाटक में यथास्थिति बनाए रखने वाले पिछले आदेश को वापस लेने की अपील करते हुए कहा कि अगर कोर्ट अपना आदेश वापस ले ले तो बुधवार तक स्पीकर बागी विधायकों के इस्तीफे और अयोग्यता पर फैसला ले लेंगे। सुनवाई के दौरान सीजेआई रंजन गोगोई ने स्पीकर रमेश कुमार के रवैये पर सवाल उठाते हुए कहा कि स्पीकर हमारे संवैधानिक दायित्व को तो याद दिला रहे हैं, लेकिन खुद विधायकों के इस्तीफे पर फैसला नहीं ले रहे हैं, जिसके चलते विधायकों को कोर्ट का रुख करना पड़ा। दरअसल स्पीकर ने कहा था कि कोर्ट स्पीकर को निर्देश नहीं दे सकता। वहीं कर्नाटक के सीएम एच डी कुमारस्वामी की तरफ से पेश हुए वकील राजीव धवन ने कहा कि बागी विधायकों के इस्तीफे की मंशा की भी जांच होनी चाहिए। स्पीकर आंख मूंद कर नहीं बैठ सकते। बागी विधायक खास मकसद के लिए मुंबई चले गए, जबकि वो स्पीकर से मिल सकते थे। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट बागियों की याचिका पर बुधवार को फैसला सुनाएगा, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि कर्नाटक संकट का क्या समाधान निकलेगा। दिल्ली से गोपाल कृष्ण के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, स्वराज एक्सप्रेस।